Welcome to study channel, मेरा नाम है Mohammad Qaiser. बात करेंगे LT Grade नए शिक्षक भर्ती के संबंध में लेटेस्ट अपडेट की। क्या जानकारी निकल कर आई है, कब तक ये विज्ञापन आ सकता है। तो बहुत सारे छात्र ये पूछ रहे हैं कि जब अब समकक्ष अर्हता का मामला हल हो गया है तो आखिर अब क्यों डिले हो रहा है, विज्ञापन कब तक आएगा, क्या इस माह या अगले माह तक उम्मीदें हैं। तो यहाँ पर दोस्तों जानकारी ये निकल कर आई है कि LT Grade में अभी समय लगेगा और अभी कम से कम दो महीने तक, यानी कि जुलाई तो अब ख़त्म ही है, अगस्त और सितंबर के बाद ही विज्ञापन की उम्मीदें हैं। दो महीने विज्ञापन अभी नहीं आ रहा है। यूपीपीएससी समय काम कर रहा है आर ओ आर ओ के नए विज्ञापन पर। समीक्षा अधिकारी और सहायक समीक्षा अधिकारी का विज्ञापन बहुत जल्द निकल जाएगा। बिल्कुल मानकर चलें कि पंद्रह अगस्त से पहले पहले ये विज्ञापन आपके सामने होगा। लगभग तीन सौ इसमें पद हैं, तीन सौ से अधिक ही पद है और जो छात्र इस भर्ती का इंतज़ार कर रहे थे उनके लिए अच्छी खबर है। दो हज़ार इक्कीस के बाद अब जाकर इसका विज्ञापन आने जा रहा है। ये एक ऐसी भर्ती है जो बिल्कुल भी रेगुलर नहीं होती है, पहले से कुछ क्लियर नहीं होता है कि आने वाली है इस साल या नहीं आने वाली है, लेकिन दो हज़ार तेईस में अधियाचन मिल चुका है और समकक्ष अर्हता वाला मामला भी हल हो गया है, तो ये भर्ती आ रही है। LT Grade को लेकर ये जानकारी मिली है यूपीपीएससी से कि अभी इसमें समय लगेगा। और इसी बीच जो प्रतियोगी छात्र मोर्चा के अध्यक्ष हैं विकी खान, उन्होंने ये बताया है कि वो बहुत ही जल्द यूपीपीएससी पर पहुंचेंगे, एक ज्ञापन देंगे, धरना होगा और ये मांग की जाएगी कि विज्ञापन जल्द से जल्द जारी किया जाए। छात्र ये सवाल पूछेंगे कि आखिर जब समकक्ष अर्हता हल हो गया तो अब क्या समस्या है, क्योंकि इससे पहले जब भी छात्र यूपीपीएससी पर गए हैं तो यही जवाब दिया गया है वहाँ के अधिकारियों के द्वारा कि समकक्ष अर्हता का मामला है, विवाद है अर्हता को लेकर और इसी वजह से विज्ञापन जारी नहीं हो रहा है। तो अब देखना होगा कि यूपीपीएससी का क्या जवाब आता है, क्योंकि जो काफ़ी लंबे समय से यूपीपीएससी का एक रटा रटाया बयान था समकक्ष अर्हता वाला, वो तो हल हो गया है, तो जल्द ही मामले क्लियर होंगे। लेकिन फ़िलहाल यूपीपीएससी आर ओ आर ओ पर काम कर रहा है, उसके बाद ही कोई और दूसरा विज्ञापन देखने को मिलेगा। एपीएस वगैरह में, LT Grade में, खंड शिक्षा अधिकारी में अभी भी समय है। और अभी दो तीन दिन पहले शीतला प्रसाद ओझा और उनके कुछ साथी यूपीपीएससी पर गए थे, उन्होंने ज्ञापन दिया, लेकिन किसी से कोई वार्ता नहीं हो पाई, कोई अधिकारी नहीं मिल पाया, जिसकी वजह से कोई यूपीपीएससी का रुख सामने नहीं आया। लेकिन जल्द ही एक बार और छात्र पहुंचेंगे। इस बार प्रतियोगी छात्र मोर्चा वाले पहुंच रहे हैं। उम्मीदें हैं कि कोई ना कोई आएगा, बात होगी और चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। बाकी आर ओ आर ओ वाले बिल्कुल तैयार रहें, अपने EXAM की तैयारी करते रहें। बिल्कुल पीसीएस लेवल का EXAM है, बस इसमें इंटरव्यू नहीं है, प्री और मेंस होगा। समीक्षा अधिकारी और सहायक समीक्षा अधिकारी काफ़ी अच्छा पद होता है, तो ये विज्ञापन अगले माह तक जारी हो रहा है। इस वीडियो में बस इतना ही दोस्तों, वीडियो को लाइक जरूर कर दें और हमारे साथ बने रहें। Thanks for watching.